तो आज का वीडियो इंटरेश्टी होने वाला है तो आज के इस वीडियो में क्या आपको आइफोन 12 Max Pro फ्री में मिल सकता है? इसी के बारे में देखेंगे अगर अपने चानल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए तो चलिए वीडियो के अंगर चलते हैं अगर आप एक आइफोन 12 Pro Max को तीन हजार में खरीज सकते हैं तो आप क्या करेंगे? हसमत यह सच है अगर आप एक DSLR कैमरा को दो हजार में खरीदोगे तो अगर हम एक लैप्टाप को एक हजार में खरीज सके तो हाँ यह सब अभी चल रहा है मैं इसके बारे में आपको इंफोमेशन बताने से पहले आप यह वीडियो को सब को शेर कीजिए यह आइफोन आप कहा खरीच सकते हैं? यह सच है कि जूट है? इसके बारे में सारे इंफोमेशन आप देखेंगे आप कौन सा भी फोन ले लो? यह वो सामसंग हो, आईफोन हो, या फिर एक टाबलेट, या फिर एक DSLR कैमरा, या फिर एक बड़ा सा कंप्यूटर यह सारे चीज, एक हजार या पाच हजार के बीच में रहेगा, तो आप वहाँ खरीदेगें कि नहीं, यह ज़रूर कमेंट कीजिए और ऐसे चीज खरीदने के लिए, आपको वाट्साप में फारवर्ड मेसेज़स आये होंगे पेलेग्राम में जो ग्रूप में आप अभी अभी सामिल होे थे वह ग्रूप में अभी एक मेशेज़ आया है कि आपको फ्रीव में लैपटाप मिल रहा है और आपको बहुत सारे मेल भी आया होँगे परसनलि 1974 मुझे तो बहुत मेल चाते उसके बारे में इंस्टीण पीजह में एसके बारे में से आपको बहुत सारे जगों में फ्रि एलक्ट्रानिक्स आइटम मिल रहा है एद noisesской होंगे सारे प्लाडेक्स को जनरेशन में Sặb के पास stars यानकी debit cardus credit card इंपोर्टनल की इस जो क्रिडिट करडं है इसका जो number है यह legally online में hacker करके hacker store कर लेते हैं एसे बहुत सारे data होते हैं वो सारे data को collect करके database में store करते हैं और अब यह सारे data को वह hacker dark web में share कर सकते हैं लेकिन थोड़े hackers के पास वह card का detail उनके पास ही लगते हैं और जब कई उनसे कोई DSLR कामरा या लापटब मांगता है तभी उनके पास जो काड है उसमें से अमांट लेकर वह परसन को सब खरीद के देता है यानि कि अगर वह प्रोडक का रेट वन लाक होगा तो हमसे सिर्फ एक हजार मांगेंगे अगर हम वह एक हजार उन्हें देंगे तो प्रोडक समयल घर को डिलीवर हो जाएंगे एसे ही वह खेंगे लेकिन वह पूरा फेक है आपने कोई वाट्चाप ग्रूप्स में देखा होगा कि थोड़े लोगों ने ओर करके उन्हें सक्सेसुली वह प्रोडक मिल गया वैसे बहुत सारे मेसेजिस आपने देखे पूछा है कि क्या हम यह खरीज सकते हैं यानि कि अगर एक जन के पास सिर्फ दो हजार है लेकिन उसे आइफोन 12 खरीदना है वह जाके यह प्रोसेस में जाके शामिल हो जाते हैं इसके कारण वह जो कार्डिंग प्रोसेस है वह इस्तमाल करके हैकर इनका कार्ड डीटेल्स ह कोई इनसान दुनिया के एक कोने से हम जहाँ है वहाद से हमारा पैसा ले लेता तो वह लीग होगा ना और आप सोस करेंगे डिज्आ है लेकिन कि वह बीड़ी लेकिन लेकिन अब हम उसके लिए पैसे कैसि यह वहफ हो बीडल है अभी आप सोचिए कि आप हैकर से कुछ ओर्डर करते हैं और आप ओर्डर करने के बाद वो हैकर अपना पूरा डेटाबेस इरेस करकर चले जाता है लेकिन आपने जो अड्रेस दिया है वो आपका यह अड्रेस होगा इसे लिए पॉलिस ट्राक करके आपके घर को आएंगे और इसके लिए आपने बहुत सारे ट्रिक सोचे रहेंगे हम फेक एड्रेस डालेंगे दूसरे अड्रेस डालेंगे लेकिन फिर भी आप फस जाएंगे और यह सब करने के बाद वो प्राडेक्ट आपको सक्सेस्फुली अगर मिल गया तो आप 50% जिल जाने की चैंसे हैं और दूसरा 50% यह है कि आप इमेजिन करके देखे कि मैं ही वो हैकर हूँ और आपको वो फोन आईफोन 12 सब भेज रहा हूँ इसलिए मैं पहले कहूंगा कि यह सारे प्रासेस करने के लिए आपको मुझे पहले 2000 भेजने पड़ेंगे फिरी मैं यह प्रासेस स्टार्ट करूंगा आप जब आपके प्रेडिट कार से वो अमांट मुझे भेजते हैं तो मैं आपके आकाउंट को ब्लॉक कर दूंगा फिर आप कुछ भी ट्राइ कर लिजे मुझे धुनने सकते ऐसे बहुत सारे लोग हैकर से बिट्रेल हुए है यानि कि उन्हें धोका पड़ी आए वो कि इतने बार भी कॉंटक करने ट्राइ करें लेकिन कोई फोन नहीं उठाएगा इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ कि आपको भी यह सारे कार्डिंग प्रोसेस पता चले और आप इसे से शेफ रहे और आप ऐसे कोई ट्राप में ना पड़े इसलिए आप ध्यान से अपना स्टेप लिजे यह सब सुनने के लिए अच्छा होगा कि लात अब सिर 3,000 ख़जर के लिए लेकिन यह बहुत ही हामफुल है तो यहां हमारा वीडियो खतम होता है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब किजिए और शेयर किजिए और भूलना मत हमादे ट्विटर और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो किजिए